हम्म, सब्जी में मसाला ज्यादा है। कितनी बार कहा है कि जितनी जरूरत हो बस उतना ही डाला करो।
अरे मुझसे तो ऐसा कभी कभार होता है, और तुम जो हमेशा खेत में अनाप शनाप कीटनाशक डालते हो उसका क्या?
ठीक ही तो कह रही है बहू। देख, खेत में उतनी ही दवा डाल जितनी जरूरत हो।
याद रखो, कीटनाशक जहरीले होते हैं। डिब्बे पे लिखी सूचना के हिसाब से ही दवा डालनी चाहिए।
पहले फेरोमोन ट्रैप, फ्लाइट ट्रैप, मित्र कीट, जैविक कीटनाशक आदि का इस्तेमाल करें। जरूरत पड़ने पर ही रासायनिक कीटनाशक का इस्तेमाल करें। छिड़काव सुबह या शाम दस्ताने, मास्क और पूरी आस्तीन वाले कपड़े पहनकर करें। हवा की दिशा में छिड़काव करते हुए पीछे जाएं। दवा के डिब्बे, छिड़काव यंत्र सुरक्षित जगह पर रखें।
अब कुछ समझे क्या?
हाँ समझ गया मेरी रानी, अब ना करो नादानी।
इसने पिला दिया ना तुझे पानी।
जी जी जी।
किससे बात कर रहे थे इतना हंस हंस कर?
किसान कॉल सेंटर में विशेषज्ञ से खेती के बारे में सलाह ले रहा था।
सुबह भी, रात को भी?
किसान कॉल सेंटर सुबह छह बजे से रात को दस बजे तक खुलता है।
रविवार को भी?
साल के तीन सौ पैंसठ दिन खुलता है। पर तुम ये सब क्यों पूछ रही हो?
मैं तो कुछ और ही समझी थी।
कृषि संबंधी समस्याओं का अपनी भाषा में तुरंत समाधान पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक पर संपर्क करें।
आप किसान भाइयों की खेती बाड़ी से जुड़ी हर समस्या का कृषि विशेषज्ञों द्वारा तुरंत समाधान। किसान कॉल सेंटर। आप भारत के किसी भी प्रदेश में रहते हो, कोई भी भाषा बोलते हो, आपकी समस्या चाहे फसल की बीमारी की हो, खाद की, पशुपालन की या कृषि से जुड़ी नई तकनीक की, अपनी समस्या का अपनी ही भाषा में समाधान पाने के लिए आप देश के किसी भी कोने से डायल करें एक पाँच पाँच एक। विशेषज्ञ द्वारा आपको दी जाने वाली ये सलाह बिल्कुल निशुल्क है। ये सुविधा प्रातः छह बजे से रात्रि दस बजे तक निशुल्क उपलब्ध है। किसान कॉल सेंटर यानी एक पाँच पाँच एक।
किसान भाई हो, जय जोहार। कृषि दर्शन कार्यक्रम में आप मन के स्वागत है। आज के हमारे कार्यक्रम के विषय है खेती किसानी के साथ योग के महत्व। किसान भाई हो, जैसे कि आप मन जानते हो, पूरा किसान मन के जीवन ही एक योग है। पहली का होवय, जब वो मन नांगर जोतय तो नांगर जोतत जोतत 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर रेंगय। जब दौरी फांदाय तो दौरी ला खेदत खेदत 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर किसान रेंगदय। और ओकर बाद जब हल ला चलाना है तो इसे नहीं, पूरा योग है, ध्यान है, और ध्यान के साथ बिल्कुल कुड़ी में जाए, कुड़ी के बगल ह जाए, ये पूरा ध्यान लगा के आज किसान मन हा, मतलब किसानी ही योग रहा है। लेकिन आज आधुनिक जीवन में जैसे कि हमर करा ट्रैक्टर आगे और हमन ला बहुत उत्पादन लेना है तो समय के साथ हमन चलत हन और बिल्कुल तरक्की प्रगति करत हन, लेकिन ओकर संग अब हमला योग करे के जरूरत पड़त है। तो योग करे के जरूरत का बर पड़त है, कैसे ढंग के ओला करना चाहिए, कैसे आज हमर जीवन ला सामान्य बनाए के जरूरत है, ये जम्मो व- बात में चर्चा करे बर हमर संग में हवय राकेश दुबे जी, जोन ह सफल पशुपालक है और योगाचार्य घलो हरे। तो दुबे जी महाराज जी, आप मन के स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। तो किसान भाई हो, हमन चर्चा ला जारी रखथन। तो सबले पहली महाराज जी आपसे हम जानना चाहबो कि कृषि के साथ साथ योग के का महत्वपूर्ण योगदान है, कतेक महत्वपूर्ण है खेती किसानी घलो करन और योग घलो करन, ये कतेक जरूरी हवय?
कृषि के साथ योग।
जी।
आज वर्तमान परिवेश में या वर्तमान लोगों के मन में ये धारणा बैठ गई है कि योग का मतलब सिर्फ सांसों का लेना और छोड़ देना होता है।
जी।
योग का मतलब कि विभिन्न प्रकार के आसनों का करना होता है।
जी जी।
अपने शरीर को बहुत ज़्यादा उछल कूद करने का नाम योग होता है।
जी।
ये धारणा पूरी तरह से गलत है। योग का मतलब होता है जीवन में सामंजस्य बैठाना, और एक किसान भाई को अपनी खेती के साथ कैसे सामंजस्य बैठाना है, कैसे उसके साथ खेती की जो आवश्यकता है, खेती की जो डिमांड है, उसको कैसे पूर्ति करना है और पूरी सात्विक तरीके से पूर्ति करना है, इसी का नाम योग है।
जी। जी। जी।
कि आप आधुनिक परिवेश में आज हमने जब खेती को योग से अलग कर दिया, मतलब हम आधुनिकता के साथ जब हम योग करते हैं तो हम खेती पे जब हम खेती की जुताई करते हैं तो ट्रैक्टर से करते हैं।
जी। जी। जी।
ट्रैक्टर से करने से क्या होता है, वहीं पर योग समाप्त हो जाता है।
जी जी जी।
क्योंकि ट्रैक्टर का एक तो वजन बहुत ज़्यादा होता है, इसके कारण जो हमारे मित्र कीट हैं जैसे केचुआ, उसके वजन के कारण मर जाता है।
जी। जी। जी।
सबसे बड़ा नुकसान यही होता है किसानों का।
जी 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 जी।
और यहीं से जो है आप योग नहीं, आप वियोग की तरफ चलने लगते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरा सबसे बड़ा क्या होता है कि जब हमारी खेती पोली होती है तब उसमें फसल अच्छी पैदा होती है, नरम होती है।
बिल्कुल नरम होती है मिट्टी। जी जी।
ट्रैक्टर का खुद का वजन कई कुंटल होता है, तो वो आग, पीछे पीछे जो है वो जुताई हो रही है, आगे आगे वो सॉलिड होता चला जा रहा है।
जी।
तो खेत जैसा जैसा योग के हिसाब से जैसा खेत बनना चाहिए, जैसी फसल के लिए बनना चाहिए, वो नहीं बन पाता है।
जी, जी, जी। जी।
जब हम बैलों से खेती किया करते थे तब सही अर्थों में योग होता था।
जी, जी, जी।
पैदल भी चलते थे हम, सांस भी लेते थे, और बैलों का मूत्र जो है खेतों में मिलता चला जाता था, गाय बैलों का गोबर खेतों में मिलता चला जाता था।
जी, जी, जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
तब सही अर्थों में हमारा खेती के साथ योग होता था।
होता था।
आज योग नहीं हो रहा, आज वियोग हो रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
खेती नहीं हो रही है। आज खेती के नाम से सिर्फ हम खेती का शोषण कर रहे हैं, हम प्रकृति का शोषण कर रहे हैं।
जी। जी।
कम समय में कम साधन लगाकर अधिक धन प्राप्त करना चाहते हैं।
जी, जी।
ये सबसे बड़ा जो लालच हमारे मन में आ गया है, यही कारण है कि आज खेती, हम फसल तो बहुत पैदा कर रहे हैं, क्वांटिटी तो बहुत है, बस उस क्वांटिटी में क्वालिटी नहीं है, गुणवत्ता नहीं है।
जी। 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 क्वालिटी नहीं है, बिल्कुल, बिल्कुल। गुणवत्ता नहीं है।
और यही कारण है कि आज हमारी खेती जहरीली खेती बनती चली जा रही है। किसान भाइयों से मैं निवेदन करूंगा कि किसी भी कीमत पर रासायनिक खा-, खादों का उपयोग कम से कम करें।
कम करें, बिल्कुल।
अगर खेती को योग के साथ जोड़ना चाहते हैं तो आप रासायनिक खादों का उपयोग कम से कम करें, और इसके साथ पशुपालन और खेती एक दूसरे के पूरक हैं।
जी, जी। जी। जी, जी, जी।
अकेले आप खेती करोगे आपकी खेती सफल नहीं होगी, अकेला पशुपालन करोगे आपका पशुपालन सफल नहीं होगा।
जी। जी, जी।
खेती का दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, इसलिए और इसी का नाम योग है, इसी का नाम योग।
पूरक है दोनों। बिल्कुल, बिल्कुल। योग है।
योग का अगर शाब्दिक अर्थ जो देखा जाए किसान भाइयों, तो योग का मतलब होता है जोड़ना।
बिल्कुल, जोड़ना, बिल्कुल सही है।
योग का मतलब होता है जोड़ना।
जी, जी, जी।
खेती से पशुपालन को जोड़ो, फिर उसका जो उत्पाद होगा वो आपके लिए, आपके मानवता के लिए लाभदायक होगा, आपके परिवार के लिए, आपके बच्चों के लिए, सबके लिए लाभदायक होगा।
जोड़ो। बिल्कुल। जी, जी, जी।
योग का मतलब होता है जोड़ना।
जोड़ना।
आज मैं इस स्टूडियो में बैठा हूं, मैं वस्त्र पहन के बैठा हूं, धागे से धागा मिला तब वस्त्र बना, धागे से धागे का योग हुआ तो वस्त्र में बना।
जी। जी। वस्त्र बना। वस्त्र बना, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बिना योग के ये संसार चल नहीं सकता।
जी, जी, जी।
इस भवन में बैठा हूं, ईंट से ईंट का योग हुआ तब ये भवन बना।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर ईंट से ईंट का योग नहीं होगा तो ये भवन नहीं बनेगा।
नहीं बनेगा।
तो इसलिए किसान भाइयों, योग के बिना ना आप चल सकते हो, ना मैं चल सकता हूं, ना ये दुनिया चल सकती है, ना आपकी खेती चल सकती, ना किसानी चल सकती।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
बस आपके खेती के किसानों को जो हमारा परंपरागत जो खेती हुआ करती थी, आज से 50 साल 60 साल पहले जब हम नागर से खेती जोतते थे, जब हम, अ, गायों का उपयोग अपने घर में, अ, दूध के लिए करते थे, उसी खेती पर आपको लौटना होगा, बैक टू होम, अपने घर को वापस आना होगा, तब सही अर्थों में योग होगा।
जी, जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं, नहीं, अ, महाराज जी आप बहुत अच्छा बात अभी बतात रहे हो कि किसान हा केवल नमक खरीदे, केवल नमक खरीदत रहिस पहली, वो सब चीज़ अपन घर में पैदा कर ले, मतलब हल्दी पैदा कर ले, मिर्ची पैदा कर ले, अन्न पैदा कर ले, अनाज पैदा कर ले, दाल दलहन तिलहन सब कुछ, यानी हर चीज़ पैदा कर ले।
हम्म, हम्म, बिल्कुल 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 सही कहा आप।
लेकिन आज हमन ह परहस्त होवत जाथन, काबर हमर खेती के ओकर स्वरूप ल बदल के, जैसे आप कहो कम समय में ज़्यादा पाए के जो लालच है, लालच है वो बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छा बात कही।
हम्म। लालच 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 आ गया।
लेकिन एक बात हम जानना चाहबो, आप तो योगाचार्य हो, आप पशुपालक भी हरो, बहुत अच्छा बात आपके हो कि जैसे हमर योगी रहे पहली प्राचीन काल के योगी, तो योगी मन घलो कृषि करे, वो मन करत रहिस का, एकरो बारे में हमर किसान ला बताते हो।
हम्म हम्म। देखिए, योगी हमारे शास्त्रों में किसान को योगी कहा गया है और योगी को किसान कहा गया है हमारे शास्त्रों में।
जी। जी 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 जी।
दूसरा सबसे बड़ा जो हमारे हाँ योगी ही किसान है और किसान ही योगी है, समझे ना, ये हमारे शास्त्रों में कहा गया है।
मतलब योगी ही किसान है, किसान और किसान ही योगी है। जी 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 जी।
और जो हमारे ऋषि, हमारी देखो, हमारी संस्कृति ऋषि और कृषि संस्कृति है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमारी संस्कृति ऋषि की और कृषि की संस्कृति है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ऋषि का मतलब क्या होता है? जो रिसर्च करते हैं उनको ऋषि कहते हैं, जो रिसर्च करते हैं, जो शोध करते हैं।
ऋषि करते हैं।
और हमारे ऋषि लोग जो हैं खेती पर शोध किया करते थे और शोध करके किसानों को बताते थे कि आप कैसे खेती करो।
जी जी
आप देखिए हल चलाना, हल को हमारे यहाँ जो हल की फाल होती है उसको क्या कहा गया?
जी।
उसको सीता कहा गया है। और सीता जो है वो धरती माता की छाती पर उसके खेत को फाड़ते चले जाती है।
जी जी।
और हम जब ऋषि बताते हैं रिसर्च करके, जब उस फाल के ऊपर घी और शहद डाल के जब हम खेत को जोतते थे तो खेत के अंदर औषधि गुण आ जाते थे और हमारी फसलों में औषधि गुण आया करते थे।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और जब हम उस अन्न का प्रयोग हम अपने शरीर के लिए करते थे तो हम जीवन भर निरोगी रहते थे।
जी।
रोग क्या होता है हमारे प्राचीन लोग नहीं जानते थे। तो इसलिए जो है हमारा प्रत्येक किसान अगर वो परंपरागत तरीके से खेती करता है तो वही योगी है।
योगी है।
मैंने कहा ना, योगी का मतलब ये सांसों का लेना और छोड़ देना नहीं है।
जी।
अष्टांग योग क्या कहता है? अष्टांग योग ये कहता है कि यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, ये है अष्टांग योग।
सब समाधि, बिल्कुल। अष्टांग योग, बिल्कुल, आठ योग है, सही।
ये ये अष्टांग योग है।
जी जी।
तो ये हमारा किसान तो इसमें प्राचीन किसान इसका पालन करता था, यम हो जाता था।
जी। वो कृषि करते करते योग हो जाता था। बिल्कुल।
लेकिन आधुनिक किसान, चूंकि आज हमारी हमारी इस परंपराएं पूरी तरह से बदल गई हैं, गांव में आपको फल सब्जियां नहीं मिलेंगी, लेकिन मुर्गी खाना मिल जाएगा आपको, मांस मिल जाएगा।
<laughs> मांस मिल जाएगा। <laughs> सही है, सही।
जबकि हमारा योग क्या कहता है?
जी।
योग कहता है अहिंसा परमो धर्म।
जी जी।
तो जब हमारा किसान जब हिंसा की तरफ बढ़ रहा है तो फिर वो योगी नहीं रहा।
जी जी।
अगर योगी रहना है तो आपको अहिंसक होना पड़ेगा।
आपको अपरिग्रही होना पड़ेगा।
बिल्कुल।
अपरिग्रही का मतलब होता है किसान के घर में अगर 100 बोरा धान हो गया और उसने उसका संग्रह कर लिया, संग्रह आपको आवश्यकता के अनुसार ही करना है।
जी। अन करना है।
अगर आपको 10 बोरी की जरूरत, 10 बोरी संग्रह करिए, बाकी बेच दीजिए आप, इकट्ठा मत करिए आप, लालच मत करिए आप, तो आप योगी नहीं कहलाएंगे।
जी। जी। जी, जी। जी।
योगी बनने के लिए आपको अष्टांग योग का पालन करना है। सांसों का लेना छोड़ देना योग नहीं है, इन नियमों का पालन करने का नाम योग है।
जी, जी। जी।
पहले का किसान धैर्यशील हुआ करता था, धैर्य रखता था।
जी, जी।
किसान से बड़ा धैर्यशील कोई नहीं है।
कोई नहीं है, बिल्कुल, बिल्कुल।
और धर्म का पहला लक्षण ही धैर्य।
धैर्य है।
धर्म के 10 लक्षण में पहला लक्षण है धैर्य।
जी।
जिसके अंदर धैर्य है वो धार्मिक है, जिसके अंदर धैर्य नहीं वो धार्मिक नहीं है।
धार्मिक है।
इसलिए हमारा किसान सबसे ज़्यादा धैर्यशील होता था, इसलिए हमारा किसान सबसे ज़्यादा धार्मिक होता था।
बिल्कुल, बिल्कुल।
किसान पूरी तरह से परंपरागत तरीकों से करते हुए सारे समाज को अन्न देता था, सारे समाज का अन्नदाता हुआ गया।
बिल्कुल। अन्नदाता।
इसलिए हमारे यहाँ एक राजा को सम्राट कहते हैं, लेकिन किसान को महासम्राट कहते हैं कि वो सब लोगों का पेट भरता है।
जी। महासम्राट कहते हैं, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
इसलिए अन्नदाता है, अन्नदाता है, अन्नदाता है।
अन्नदाता, जीवनदाता। जी। न- बिल्कुल, आप बहुत सही बात बताए कि आज हमार आहार बदल गए, व्यवहार बदल गए, अ, विहार बदल गए, तो एकर कारण से आज दिक्कत है।
आहार बदल गया, बिल्कुल बिल्कुल, विहार बदल गया, सब कुछ बदल गया हमारा। इसलिए हमारा किसान योगी नहीं रहा आज।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
योगी बनना है तो मैंने जो बताया उस पर चलना पड़ेगा।
तो अ, बहुत अच्छा बात, जैसे हमार ये देश ला युवा मन के देश कहे जाते हैं दुबे जी, तो वर्तमान में कृषि के साथ साथ हमार युवा ला कैसे योग के तरफ हम आकर्षित करन, कैसे हमारे युवा ला योग के तरफ हम जोड़न, एकरो बारे हमारे युवा मन ला आप बताते हो, युवा कृषक मन ला आप बताते हो।
हम्म, हम्म। देखिए, आज हमारी जो शिक्षा पद्धति है वो पूरी तरह पाश्चात्य शिक्षा पद्धति पर आधारित हो गई है।
जी। जी।
आज हमारा युवा जो है पूरी आधुनिक चकाचौंध से पूरी तरह से प्रभावित है।
जी, जी।
हमारी जो शिक्षा पद्धति थी गुरुकुलों की शिक्षा पद्धति हुआ करती थी, और जब लॉर्ड मैकाले आया 1853 में, तब उसने यहाँ पर हमारे पूरे देश का उसने एक, एक, एक सर्वे करवाया, एक, एक कमेटी बिठाई कि इस देश को लंबे समय तक कैसे गुलाम रखा जाए।
जी।
तो उस रिपोर्ट कमेटी ने ये रिपोर्ट दी कि यहाँ के गुरुकुलों को समाप्त कर दिया जाए अगर, तो हम इसको लंबे समय तक गुलाम बना के रख सकते हैं।
गुलाम रख
आज पाश्चात्य शिक्षा पद्धति से पूरी तरह प्रभावित है। आज हमारे स्कूलों में किसी भी प्रकार के संस्कार युवाओं को नहीं दिए जाते हैं। तो आज युवाओं को अगर हमको अपनी तरफ आकर्षित करना है तो युवाओं के समक्ष हमको अपने, अपनी जीवन पद्धति को रख करके, गुरुकुलों की जीवन पद्धति को उनके सामने प्रस्तुत करके कि देखो गुरुकुल की शिक्षा पद्धति है, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना है।
पालन करना, बिल्कुल, बिल्कुल।
आज युवा ब्रह्मचर्य व्रत से बहुत दूर चला गया है।
जी, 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 जी।
को एजुकेशन ने सारे हमारे शिक्षा जगत का सत्यानाश कर दिया है। सह शिक्षा पद्धति ने। हमारी प्राचीन शिक्षा पद्धति सह शिक्षा पद्धति नहीं थी।
जी।
हमारी शिक्षा पद्धति में लिखा हुआ है कि लड़के और लड़कियों के स्कूल और कॉलेजों में कम से कम 20 किलोमीटर का अंतर होना चाहिए, और, और लड़कियों के स्कूल और कॉलेज में 5 साल के बालक का प्रवेश भी वर्जित होना चाहिए।
और इसी प्रकार से लड़कों के स्कूल और कॉलेज में 5 साल की बालिका का प्रवेश वर्जित होना चाहिए।
जी।
तब आपको राम मिलेंगे, तब आपको कृष्ण मिलेंगे। आज राम और कृष्ण क्यों नहीं पैदा हो रहे? आज ब्रह्म, ब्रह्मचारी व्रत का पूरी तरह अभाव हो गया है।
तब गौ पालन होगा।
तो आज के युवाओं को हमको आकर्षित करने के लिए हमको अपने आप को प्रस्तुत करना पड़ेगा कि देखो ब्रह्मचर्य का ये बल होता है।
जी जी।
अगर आज हम, हम, हम हनुमान जयंती तो मनाते हैं, आज का युवा हनुमान जयंती बड़े जोर शोर से मनाता है। आ, क्या करता है, 500 किलो का लड्डू बांट देता है हनुमान जयंती पे, लेकिन हनुमान जयंती हनुमान जी का चरित्र उसके अंदर बिल्कुल नहीं है। हनुमान जी तो बाल ब्रह्मचारी थे। तो आज हम, आज का युवा जो है राम को तो मानता है, हनुमान को तो मानता है, लेकिन ना राम की मानता है ना हनुमान की मानता है।
जी, बहुत बढ़िया महाराज जी, बहुत बढ़िया बात आप योगा के लिए और कृषि के लिए कहा था। संगवारी हो, चर्चा लागे जारी लगबो, लेकिन ओकर ले पहले लेथन एक ठन ब्रेक। अ, किसान भाई हो, कार्यक्रम में फिर एक बार आप मन के स्वागत है। जैसे कि हम आज चर्चा करत हन कि कृषि में योग के महत्व। तो अ, महाराज जी आपसे जानना चाहबो कि जैसे हमन कृषि करथन और वर्तमान समय में जैसे योग ह जरूरी है शरीर बर, तो का खेती घलो उतके शुद्ध है हमर मन के? तो एक कृषि और योग कैसे दोनों के कॉम्बिनेशन हो, कैसे दोनों एक दूसर ला जुड़े? जैसे शरीर ला योग से हम शुद्ध करथन तो कृषि घलो का उतके शुद्ध है का, और ओला कैसे शुद्ध बनाए जाए?
देखिए, आज का जो वर्तमान परिवेश है, आज वर्तमान की जो जीवन शैली है, वो सब कुछ अशुद्धि की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। और इसी प्रकार से जो हमारी कृषि है और हमारा पशुपालन है, वो पूरी तरह से अशुद्धता की ओर बढ़ता चला जा रहा है।
जी।
जैसा कि मैंने आरंभ में ही बताया कि आज हम अधिक उत्पादन के चक्कर में क्या होता है, रासायनिक खादों का भयंकर प्रयोग करते हैं, भयंकर प्रयोग करते हैं उसका।
जी। जी।
और उसमें होता क्या है, जब कोई पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ता है ना, हम क्या करते हैं, जब उसको रासायनिक खाद डालते हैं तो पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ता है। किसान भाइयों ध्यान से सुनिए इस बात को, बहुत तेज़ी से बढ़ता है। जब तेज़ी से बढ़ता है तो वो उतना सॉलिड नहीं होता, पोला होता है। जो चीज़ तेज़ी से बढ़ेगी उतनी सॉलिड नहीं होगी, वो पोली हो जाती है।
जी।
और जब पोली हो जाती है तो उस पर कीड़ा अटैक करता है। पोली चीज़ को, सॉफ्ट चीज़ को, नरम चीज़ें के ऊपर कीड़ा बहुत तेज़ी से अटैक करता है। तो जिस खेती में रासायनिक खाद डाली जाती हैं उसमें कीड़े का प्रकोप बहुत ज़्यादा होता है।
जी।
जहाँ पर गोबर की खाद डाली जाती है वहाँ पर कीड़ों का प्रकोप बहुत कम होता है।
इसलिए डबल नुकसान होता है। एक तो आप रासायनिक खाद डाल के उसको पहले ही जहरीला बना दिया, फिर जब आपने कीड़ा लगा तो उस पर कीटनाशक, रासायनिक कीटनाशक छिड़क कर आपने उन कीड़ों को समाप्त किया, उसमें डबल जहर घुस गया और वही अन्न जब हम खाते हैं तो हम बीमार पड़ते हैं, हमको कैंसर होता है, हमको दुनिया भर की बीमारियां होती हैं। असमय छोटे-छोटे बच्चों को आज हार्ट फेल हो रहा है, ये सब इन्हीं चीज़ों का परिणाम है। इसलिए हमारी खेती पूरी तरह अशुद्ध होती चली जा रही है और इसके शुद्ध करने का एकमात्र तरीका है पशुपालन। पशु पालेंगे, गोबर होगा, गोबर होगा, गोबर की खाद बनाइए। पर विभिन्न प्रकार की खादें बनती हैं, गोबर से केचुआ खाद बनती है, कंपोस्ट खाद बनती है और विभिन्न प्रकार की खादें बनती हैं। उन खादों का जब हम उपयोग अपनी खेती में करेंगे तब हमारी खेती योगमय खेती होगी, शुद्ध खेती होगी, आरोग्यवर्धक खेती होगी, हमको स्वास्थ्य प्रदान करेगी, हमको आरोग्यता प्रदान करेगी। तो ऐसी खेती हमको डेवलप करनी है। पशुपालन भी करना है, पशुओं के साथ भी शुद्धता बरतनी है।
जी।
देखिए गाय, हमारे देश में गाय को ही पाला जाता था, भैंस हमारे देश की प्रजाति नहीं हुआ करती थी, जर्सी हमारे यहाँ की प्रजाति नहीं हुआ करती थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी।
भगवान कृष्ण को गोपाल कहा जाता है। भगवान कृष्ण के पास कितनी गाय थी मालूम है आपको? नौ लाख गाय थी।
जी।
नंद बाबा के नौ लाख गौएं नित उठ माखन हुए, तो नौ लाख गाय थी। और आपको एक और जानकारी दे दूं किसान भाइयों, नंद उपाधि होती थी।
अच्छा।
जिसके पास नौ लाख गाय होती थी उसको नंद कहा जाता था, नंद उपाधि दी जाती थी। और सुनिए किसान भाऊ, जिसके पास दस लाख गाय होती थी उसको वृषभानु कहते थे, और जिसके पास पचास लाख गाय होती थी उसको वृषभानु वर कहते थे, और जिसके पास एक करोड़ गाय होती थी उसको नंदराज कहते थे।
अच्छा।
महाभारत के समय में, कृष्ण के समय में हमारे देश में नौ नंदराज थे, और हमारे देश की महाभारत के समय में आबादी थी सोलह करोड़ और हमारे देश में गाय थी छियानवे करोड़।
अच्छा।
जब छियानवे करोड़ गाय थी, उनके दूध से दूध की नदियां बहा करती थी, ऐसा कहा करते थे। तब इस देश में बीमारी क्या होती है कोई जानता ही नहीं था, डॉक्टर क्या होता है कोई जानता ही नहीं था, कोई बीमार पड़ता ही नहीं था। आज भी वो स्थिति प्रकट हो सकती है अगर हम फिर से देसी गाय को पालने लगे, देसी गाय पे आधारित खेती करने लगे और उसके अन्न का प्रयोग करने लगे, उसके दूध का, उसके दही का, उसके छाछ का, उसके घी का प्रयोग करने लगे। वैसे आज भी हमारे अंदर वो क्षमता पैदा हो सकती है, आज भी हमारी आयु बढ़ सकती है। मनुष्य की आयु सौ वर्ष तो मिनिमम है, लेकिन हम आरोग्यता के साथ, योग के साथ ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करें तो हम अपनी उम्र को चार सौ वर्ष तक ले जा सकते हैं।
जी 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 जी।
इसलिए आइए फिर से परंपरागत खेती पर वापस आएं।
<laughs> नहीं, बहुत बढ़िया महाराज जी, बहुत बढ़िया बात आप अभी बतावत रहे हो, बहुत अच्छा अच्छा जानकारी आप देवत रहे हो। एक बात हम और जानना चाहबो, जैसे आधुनिक युग में हम अभी हवन, एक तरफ पर्यावरण के सुरक्षा, एक तरफ उद्योग से निकलत काला काला धुआं और योग, ये तीनों अलग अलग चीज़ है, लेकिन योग ह कैसे ढंग के ये सबो ला मिला लेथे, कैसे सामंजस्य बना लेथे, तो योग के कतेक बड़े योगदान है ये पर्यावरण के सुरक्षा, ये जो जहरीला गैस, ये कैसे ढंग के संभव होही, ये ला आप बताओ।
देखिए, योग अपने आप में कंप्लीट विधा है और जब आप योग को अपना लेते हैं तो योग का मतलब जैसे कि मैंने बताया ना, सिर्फ सांसों का लेना नहीं होता। योग का मतलब होता है समाज, समाज को सामंजस्य बिठाना, समाज को समरसता पे लाना।
जी। जी।
देखो, विकास के, योग विकास के विरुद्ध नहीं है, विकास का विरोधी नहीं है।
जी।
आप कल का, कल कारखाने लगाइए, लेकिन उससे जो प्रदूषण होता है उसको दूर करने के लिए, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए आप उतने वृक्ष भी लगाइए, उसका उपाय करिए।
उसका उपाय करिए।
योग ये कहता है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आज हमारे इतने नेशनल हाईवे बन रहे हैं, आप नेशनल हाईवे जिसमें हजारों लाखों करोड़ रुपए का खर्चा होता है, उसमें छोटा सा मद आप प्लांटेशन का भी रखिए ना।
जी।
नेशनल हाईवे के दोनों किनारों पर और बीच में जो पट्टी होती है उस पट्टी पर भी वृक्षारोपण करवाइए, पौधारोपण करवाइए, उसमें कंपलसरी कर दीजिए। जैसे आप टोल टैक्स लेते हैं वैसे ही आप पर्यावरण के नाम से कोई टैक्स लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, हम देने को तैयार हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप विकास के साथ विनाश के रास्ते तो मत खोल लीजिए, और विकास तो करिए लेकिन विकास के साथ पर्यावरण को बचाने का पूरे उपाय करिए। आप पॉलीथीन पे बैन करिए आप।
जी।
योग ये कहता है, योग ये कहता है कि हम नदियां को, नदियों को माँ तो मानते हैं। आज हमारी इतनी सुंदर सुंदर पवित्र नदियां हमारे देश में, गंगा है, यमुना है, सरस्वती है, इतनी अच्छी अच्छी नदियां हैं, लेकिन क्या हम नदियों के साथ, हम उसको मानते तो माँ हैं, लेकिन उस माँ के साथ कितना अत्याचार करते हैं हम। सारे गंदे नाले उसमें जाके डाल देते हैं। ये तो बंद कराइए आप। योग ये कहता है कि हाँ, हाँ, हर आदमी के, हर आदमी की जिम्मेदारी है।
ये सब जनमानस को भिड़ना चाहिए, हर आदमी की एक जिम्मेदारी। जी।
और किसान भाइयों की तो विशेष जिम्मेदारी कि किसान तो पूरे देश को अन्न देता है, इसलिए किसान को भी, अभी देखिए मानसून आ रहा है, हर किसान का ये दायित्व तो अपने घर में जहां खाली जगह है दो से तीन से चार से पांच वृक्ष लगाए, इससे पर्यावरण शुद्ध होगा।
बिल्कुल। शुद्ध होगा।
और हमारे यहाँ सबसे बड़ी एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि आ, हमारे यहाँ, यहाँ गाय के घी से यज्ञ करना कंपलसरी हुआ करता था हर परिवार में।
जी। जी।
और जब हर घर में यज्ञ, योग के साथ यज्ञ होता था तो इस देश में पर्यावरण की कोई समस्या नहीं, शुद्ध हो जाता था।
बिल्कुल शुद्ध हो जाता था वातावरण, उससे निकलने वाले।
गाय का घी अगर आप कम से कम यज्ञ प्रतिदिन नहीं कर सकते हैं तो गाय के घी से दीपक जला के अपने घर में रख दीजिए।
जी महाराज जी, ब-, इ-, बहुत बढ़िया जानकारी आप दे और कम समय में बहुत विस्तृत जानकारी हमारे किसान भाई मन ला, किसान भाई मन ला और योग का है, योग कैसे करना चाहिए, योग के जो नियम है वो अष्टांग योग के बारे में आप बताया और आप आए के लिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, आपने मुझे बुलाया, समय दिया।
<laughs> धन्यवाद। तो किसान भाई हो, अभी हमन देखत रहेन कि कैसे खेती किसानी ले करना है, तो खेती किसानी ही एक योग आय अब ओला हमला बिल्कुल सोच के समझ के जौन बात ला भी महाराज जी कहात रहिस ओला ध्यान रखना है, पर्यावरण के सुरक्षा घलो करना है, शुद्ध अन्न घलो पैदा करना है और खेती किसानी करत करत हमला योग घलो करना है, यानी जोड़ना है पूरा देश ला, समाज ला, जन जन ला जोड़ना है।
ओ।
ये बात अभी महाराज जी बतावत रहिस हे, ये बात ला हम ध्यान रखबो। बस आज अतके, आप स्वस्थ रहो, मस्त रहो, योग करो, निरोग रहो और समाज ला घलो आप मन ह निरोग रखो। बस आज अतके, अवैया बेरा में फिर नवा जानकारी लेके आप मन के सामने होबो उपस्थित। दो विदा, राम राम।